अभू हल्लो एभरीवन मैं हूं सुकराम कुमावत और मैं लेके आए आया हूं आपके दिए इजीटू लञ्ग फिजिस क्लासेग्व दिए शुडेंट अपनी लास्ट लेक्च के अंदर प्रिस्जू के बारे में study किया था वहां अपने पुर्मला फोर्मॉला और और प्रिस्म के बारे में फॉर्मॉला फोर्मॉला फिर फिर उसी फोर्मॉले को आपन गया देखे लिए विलकुल फिन प्रिस्म मतलह उसका जो एंगर होता है वो बिल्कुल पन ठील ले लिया अप्रोक्सिमेट फाइफ डिग्री एंकल ले लिया उस प्रिज्म के लिए उसको पन डिराइव करेंगे किलिए फिर अपन बात करें इस बर्जन ओफ लाइट की उसके बाद आप लास्ट पी लें क्रोमेटिक अब बरसन ही क्या होता है फिर इसके लिए रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के लिए तो सबसे बहुता लेता हूं आपके लिए डाइग्राम यह आपका प्रिज्म ऐसा ही होता है ना यह प्रिज्म ले लिए आपने यह माल लिए आपने पास इंसिडेंट रहे यह क्या आपकी इंसिडेंट रहे तो क्या हो इंसिडेंट रहे फिर पन क्या करेंगे नॉर्मल ड्रोप करेंगे यह मैंने क्या कर दिया नौर्मल ड्रोब कर दिया, यहां air है, यहां क्या है, glass, ray, air to glass जाएगी, तो क्या होगा, towards the normal, towards the normal क्या होगी है, bend होगी, चली गई, यहांगे क्या करेंगे है अपन, इसके आगे जाइशन देखने के लिए, perpendicular नौर्मल ड्रोब करेंगे, यह पने खा कर दिया एक और नॉर्मल डो कर दिया अब क्या होगा ग्लास कुएर्ड आ रही है तो आफे फ्रोम दा नॉर्मल रेचल दी कोई दिकत नहीं है इसने बुना वे थे P इस पॉइंट को ना वे दिया Q इस पॉइंट को R और यह आपका S और यह आपका प्रिज्म है प्रिज्म का एंगल A B और यह C इसी क्या कहते है पन प्रिज्म एंगल कहते है कोई दिकत नहीं है बता लिया आप पने यह क्या होगा आपका इंसिटेट एंगल क्या नाम दिया था पने आए बर और यह क्या होगा आपका यहां था को जिक्कत नहीं है लाज रख़ी बाद है जो पर ने वापस देख देख दडिराइव किये लिखी है बब दिक्कत नहीं है अब वह एक्शुल रे जाने मुँझ चाहिए थी चली गई यह तो इसको पीछे ड्रो गड़ते हैं और यह जो रहती यूजहरे से ऐसे जानी चूए थे मोट कूछो और यह शली यहां से जानी है तूपकर पूरी थे जो अथा इन दोनों को विच का means recognition आया हुससे का अपने डियुट हैंगा कि यहां तक चले आगे इसको नाम दे दिया मैंने और यहां तक कोई डाउट नहीं है शुरू करते हैं आगे करना कि आपने को मुल्कूल मिनिमम और मैंने बताया था कि यदी मीनिमम डेविशन होगा उसके के वलों के एक कंडिशन होगी वह कंडिशन क्या होगी इंसी यह इंगल आई वन है इमेशन एंगल नौहक के बराबर होगा और वर किसके बराबर होगा 12 के अपड़ों लेकिया चलना है कि जो हो रहा है वो क्या और एक्षोली मिनीमोँ मैं क्या मानते हैं कि I1 is equal to I2 and R1 is equal to R2, for minimum deviation, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, क्या लिखेंगे पर, for minimum deviation, minimum deviation के लिखेंगे पर, I1 is equal to I2, is equal to I, माल लिया, कोई दिखर नहीं है, and, R1 is equal to, R2 is equal to, क्या माल लिया, मैंने, R, यहाँ ते कोई डाउट नहीं है, निकालना क्या अपने को, reflective depth, तो reflective depth का formula आपने पास क्या होता है, according to snail slow, according to snail slow, क्या कहता है, musical to, सब जानते हो आप, sign I upon में, sign R, एक क्या नमर क्या देती है अपने, first grade, अब क्या चीए पने को, mu निकालने के लिए, angle I, angle R, angle I, angle R, चीए, और angle R, चीए, तो वो क्या करेंगे पने इस diagram से, find करेंगे, I, चीए पने क्या चीए और R, चीए, तो triangle लेखेंगे अपन, O, Q, R, triangle ले रहा हूँ है, O, Q, R, देखना, in triangle, O, Q, R, आप जानते हो, triangle के तीनो एंगल का प्रप्रेसर किता होता है, 180 degree होता है, तो विए कैसे बता हूँ क्या, angle O, ये angle होई है, angle O, पने क्या मान लिए, R, R2 क्या मान लिए, R, तो angle R, plus angle R is equal to 180 degree, कोई दिकत नहीं है, R plus R क्या मान लेंगे, 2R, डायेट दिख दिया, और angle O, ऐसा कैसा, is equal to 180 degree, equation number क्या मान लिए पढ़ने, 2R, यहां तक कोई दिकत नहीं है, आप पना बात करें, इस quadrilateral की, A, Q, O, R, A, Q, O, R, ये quadrilateral, 4R, कोई दिकत नहीं होता है, 360 degree, ठीक है, अब देखेंगे, इस जावा सम कितना है, 360 degree है, और angle Q की बात करें, angle Q एक्शली है, क्या, angle Q टूटल क्या है, 90 degree, angle R बी टूटल कितना है, 90 degree, ये दो 90 है, मतला भी दो 180 होगे, तो इन दोरों का सम कितना बचेगा, 180 बचेगा, ये बचेगा, किलियर है, तो क्या लिख रहाऊं हूँ है, इन quadrilateral, in quadrilateral, AQOR, angle Q और angle R, angle Q is equal to angle R is equal to 90 degree, ये तो final है, fix है, ठीक है, तो इन दोरों का सम क्या होगा, then, so, angle A plus angle O is equal to 180 degree, right or not, क्लियर देट, या ता कोई दिक्कात, नहीं है, quadrilateral पे सभी पॉनों का, टोटल पॉन्ट जो होते हैं, उन सब का सम क्या होता है, 63, उसमें 2 पॉन अपने क्या बचा दा दिये, 90 degree तो जो दो बचेगे, उनका सम क्या होगया, 180 हो गया, अब देखो, equation number, third and equation number second, दोनर के right and side बराबर है, तो left is क्या होगी, बराबर होगी, from equation, second and third, क्या लिखोगे आप, 2R plus angle O is equal to, क्या लिखें, angle A plus angle O, angle O से angle O cancel, क्या होच जाएगा, इसको खाली मैं यह लिख सकता हूँ, तो 2R is equal to A, and R is equal to A by 2, equation number, third, देखें, what else, से, अपनों दो चीज़ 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 थी, एक R चीज़ थी, R अपने पास already R चुका है, अब क्या निकालना अपने को, I निकालना है, आई के लिखेंगें, since, आप जानते हो, अपने जानते हो, अपने क्या जानते हैं, कि जो डेल होता है, इन दोनों, इन साइड एंगल के बरावर होगा, और ये इन साइड एंगल के बरावर होगा, देखो, ये टोटल आईवन है, ये टोटल, या से लकर यां तक आईवन बढ़ेगा, नहीं बढ़ेगा, दिख रहा हो, वह इसको बिटा लेता हूं मैं, आप देखेंगे या, ये आईवन है, तो ये भी क्या बन जाएगा, आपका पूरा पूरा आईवन बढ़ेगा, तो उपर वाला क्या बचेगा, जब की नीशी वाला के पास क्या है, आईवन है, तो क्या बन जाएगा, आईवन माइनस का आईवन नोट, इसी परकार से ये उपर वाला क्या बन जाएगा, ये अपने पास, आईटू माइनस का आईवन दिख रहा है सबको, आईटू माइनस का सब्सक्राइब और सबस्क्राइब एक सब्सक्राइब गत्रिए सब्सक्राइब यह बराबर होता है, इन दोना समकंड़ा हो, clear that, so del is equal to क्या रिक हो गया आप, i1 minus का r1 plus i2 minus का r2, बोलापन जानते हैं, i1 बराबर i2 है, r1 बराबर r2 है, तो i minus का r1, sorry, plus i minus का r, तो ii कितना हो जाएगा, 2i minus के 2r, 2r इसके बराबर है, एक एक बराबर है, तो 2i minus का a, कैसी आपको इसलिए, आई चीए, तो क्या रिक हैंगे यहाँ से, del m लिग देते हैं, इसको, minimum deviation की बात कर रहें, तो del m plus a is equal to 2i, and this implies i is equal to del m plus a upon me 2, equation number 4, देखेंगे अपने पास, i भी आज चुका है, और r भी आज चुका है, कारेक नहीं, equation number 1 के अंदर, तो जो चीए, अपने को डराइब हो जाएगा क्या, चलिए, from equation first, या लिक राउन में, from equation first, mu musical to, जो पने को डराइब करना था, reflectiveness mu is equal to, sin i, i की value क्या अपने पास, del m plus a by 2, और sin i, आज कितना है अपने पास, sin a by 2, this is complete final answer, for this topic, क्या डराइब करना था, reflective index of the prism, अपने डराइब कर लिया, mu is equal to sin i, del m plus a by 2, sin a by 2 का ratio, कि लिए ये क्या लिए अपने पास, reflective index of the prism, इस एक चीज़ और बोलते हैं, this is called prism formula, this equation, is called, prism formula, prism formula, prism formula, इसे prism formula भी कहते हैं, को जिकत नहीं है, पटाट इसको प्राइट कर लिजिए, पटालिया वसभीने, बिटा लेता हूं इसको मैं, अब जो क्या करना है, ये ही फोर्मुला, थिन, prism के लिए ड्राइब करता है, त्राइब फोर्मुला और रिफ्रेटिंग जैट्स, और दा, थिन, prism भी करते हैं, क्या ही परते हैं, थिन, prism, किसले ड्राइब ना है, फोर्मुला पड़ेगो, थिन, prism के लिए, थिन, prism के लिए, अपन जानते हैं, मैंने बताया था, भी भी आपको, कि थिन, prism के लिए, यह थो है, बोगथी, छोटा होता है, अपरोक स्किता र्लेते हैं, फैभ देखरो, इडरी बेखरो, जोटा अवन है, यह थोटा होने, तो देलम के अव जाएगा, ओर भी छोटा हो जाएगा, है, खोई डाउट, मैं है, सिंस आपन जानते हैं फोर मीनिमम या थिन प्रिजम के लिए एंगल की ताल चोटा होता है तो डेलम भी क्या हो जाएगा चोटा हो जाएगा तो फिर सिंस लिखें आपन मुई इस इकल टू क्या है अपने पास साइन डेलम प्लस ए बाई टू अपॉन साइन ए बाई टू किलियर जैट अपने भी बूला कि ए चोटा डेलम भी चोटा अपने जानते हैं इफ ठीटा इस वह एड़ स्मॉल और साइन ठीटा प्लोक्स मेडिकोल किस क्यों होता है ठीटा इगरा होता है इफ ठीटा इस वेरी स्मॉल देन साइन डेलम प्लस ए बाई टू अप्रोक्सिमेट इकल टू डेलम प्लस ए बाई टू होगा सिमिलरली साइन ए बाई टू अप्लोक्सिमेट इकल टू ए बाई टू याते कोई दिकत नहीं है फ्लो इकर्सम फास्ट वी केन से लाट क्या कह सकते है पर्ण कि डेलम प्लस ए बाई टू अपन ए बाई टू कि उसे 2, cancel, यहां तो को लीकत नहीं है, cross multiply करें, तो mu A is equal to del M plus का 1, एक उधर लेकर जाएंगे, एक ओमन ले लेंगे, क्या बज़िए अपने पास, mu minus 1 is equal to del M, यह क्या बज़िए अपने पास, minimum deviation आरिया, किसके लिए, तिन प्रिजम के लिए, इसके लिए अपने पास, थिन प्रिजम के लिए, minimum deviation के लिए अपने क्या निकाल लिया, और मेरा डिराव कर लिया, del M, क्या होता है, mu minus 1 into 1, जहां यह क्या होता है, mu क्या होता है, उसका, फिस सब्टी इंडेक्स होता है, जरुदी बू क्या होता है, यह भर भूता है, कि लिए देट, बासवाजी में अदि, यहां कोई डाउट नहीं है, तलि आगे शलते हैं, अपने, थर्ट टोपी क्या था अपना, डिसपरजन ओफ लाइट, तो यह, अद्यों इससे मार दो या अपका प्रीस्म काम की अजज्ट क्या करता है, इस मार लू ये लाई आए अपने पास, ये क्या लिए हमने इस ने क्या किया इस वाइच जदल करता हやता सेवन खाल में क्या कर दिया डिवाइड पार्थ हो दिया अलग लग कर दिया ठीक है इस इस कोल्ड डिस पर्जन ओफ लाइट क्या कहते हैं पर डिस पर्जन ओफ लाइट बिटा देता हूं इसको में सबस्का है मौने मौने क्रूश कया से अथ ही डिस पर्जन ओफ इस ऑफ सब्सक्राइब हो का फिसM कर रहा है तो किया है क्यूं कर्राथ ग्रों कंडर कर दिये तो बडिय तो एकल ज्युच्ञ उख मैं अब विभ्गोर है अपने पास क्या है वी आई बीजी वाई ओ और वोय इंडिगो ब्ल्यू ग्रीन यलो औरेंज रैट यह गजर होते हैं अपने पास तो इसमें जो सिक्वेंस होगा किस परकार से होगा कोन ज्यादा डिस्पर्जन होगा कों कम डिस्पर्जन होगा तो देखो आपन जानते हैं कि जो आपकी लाइट होती है उसकी जो वैलोसिटी होती है उसकी जो भेलोसिटी होती है वह म्यू के हो सबसे ज्यादा होती है और जानते हैं जिसकी ज्यादा वेलिशुटी होगी उसका रिफ्लेक्टिवनेस उतना ही क्या होगा कम होगा तो रेड का रिफ्लेक्टिवनेस क्या होता है उतना ही कम होता है जितनी उसकी वेलिशुटी ज्यादा होती है और वॉयलेट का जो म्यू ह पूपता ही क्या होगा जादा होगा मतलब वोईलेट का जो म्यू है वो क्या होता है ज्यादा होता है और रेड का जो म्यू है वो क्या होता है कम होता है पिस्टर्ट के लिए बासमज़े में आ देगे हैं और अपन जानते हैं म्यू जो होता है वो डेले क्या होता है पर पोस् होगा उतना ही कम रेड क्या होगा तो सबसे कम कौन से कलर में आता है रेड कलर में आता है इसलिए आपको कई बार देखा आपका आकास जो है वह आपका ब्लू दिखाई देता है सबसे बार देटा है ब्लू के आपका निले हो जाते है तो सबसे जादा आकास वहोगा नीलान दिखाई देना सुरू हो जाता है एक्टूल में आकाज जो बलेक है कंप्लिट ली बद आपको दिखाई किसकी करण दे रहा है आकास जो लाइट शुर नाइट इसके इसके डिसपर्शन के करण आपको दिखाई दे रहा है किलियर देख कोई दिक्त नहीं है इसके बाद एक फिक हो ले गया का वह है ग्रोमेटिक अबशन थीच है क्लोमेटिक अबर स्य यह क्या होता है मैंने आद पताया था इस टार्टिंग स्टार्टिंग के अंदर की कोई भी एक ठीक लैंस कोई भी एक ठीक तो ठीक लेंस के तरा किया की तरह behavior कर सकता है तिक लेंस किया करता है तिक से separation की तरह लोगा कर देगा उसकी image को ऑब्जयक्ट की email कर देगा blur करदे का देगा और ज्याना साफ दिखाई नहीं देगी ठीक है , इस घटनों के call 사य को बिद अफसे हैं वो बिखेड देगा वो सारी बना देगा उस इमेज की ठीक है इस कारण जो गटना गटी दोती है उस गटना क्या कहते हैं क्रोमेटिक अबर्शन कहते हैं ठीक है बासमजी में आगी कि कोई भी थिकलेंस किसी भी ओब्जेक्ट के कलर्ड की फोर में आपको दिखाएगा इस कुष अपर्शन को दूर करने का तरीगा क्या है आप दो युट से अदिक क्या करो डो ठीक लैंस पापस में जोड़ः तो जो इमेज मिले गा को दो बीलकुल साधे मीरेंस कि को में रखे हाट जाएगा है rates the call chromaticни के को खिकत नहीं आए यिव और समझए में आगए आपको चलिए अब लेते हैं कुछप्रोब्लम्स इसको मेटा देता हूँ है अब बात करते हैं है अपनी फिर्स्ट प्रोड़म के पारे में क्या और आपको यह पास एक प्रेस्म क्या एक प्रेस्म है कुंसमा दिया गया आपको इक्विलेटर प्रिज्म दिया गया मतलब सभी एंगल कितने हैं आपके 60 डिगरी के कोई दिकत नहीं है कि यहां से करें आई है कि पेंड होई फिर पेंड हो जाएगी यह यूँ जाना चाहिए थी प्रिज्म दिया गया है कितना 30 डिगरी कि पुच्छा है आपसे स्पीड ओफ लाइट फाइंड आपको कि स्पीड ओफ लाइट पार आपको कि होगी जबकि उसका minimum deviation कितना दिया गया आपको 30 डिगरी तरही कि आपने को वी चाहिए वी क्या होता है वी पॉर्म दा शीए पॉन मुई होते हैं क्या होता है सी अपॉन मुउ लग दिया अपने आता तो अपने चाहिए क्या एक्चुली सी तो अड़ी है मुउ चाहिए तो मुउ क्या होता है अपने पास सेंस मुउ इस इकल टू साइन आई अपॉन में साइन आप यह होता है साइन आई अपॉन में साइन आ और साइन आई का क्या विल फोर्मला होता है अपने पास साइन ए प्लस डैल एम बाई टू यही निकाह था अपने कुछ देर पहले साइन ए बाई टू कोई दीकत नहीं है तो साइन एक ही वेल उ कितने अपने पास सिस्टी सिस्टी प्लस थर्टी अपॉन टू और साइन 60 अपॉन टू कोई दीकत नहीं है 60 प्लस 30 90 90.2 साइन 45 डिगरी और यह साइन 40 डिगरी और यहीं 45 डिगरी क्या होता है 1 आपॉन रूट टू 30 क्या होता है 1 अपॉन टू यह होता है क्या 2 पर जाएगा रूट बाएगा तो अपने पास μू कित्म आ है Aपने पास मुट की वेज़ी क्या एग अपने पास रूट तू यहां तक कोई दिक्कत नहीं है मुट आगया जही क्या आपने वो तो वी इस इकल टू क्या होता है अपने पास C अपने पास मुट की वेज़ी कितने होती है 3 into 10 T power 8 upon root 2 यहां तक कोई दिक्कत नहीं है रूट 2 वानपोन रूट 2 क्या होता है एक फिली पने पास 0.707 यह होता है ना वानपोन रूट 2 फिली वेली हो इंटू 3 इंटू 10 की power 8 मिटर पर सेक्टी मुट करेंगे तो पने वास क्या मिलेगा 370 21212 12 2121 चलता रहेगा अपने पास आगे पास ठीक है एंटू 10 की पावर 8 मिंटार पर सेकंड इस फाइनल रिजर्ट स्पीड ओफ लाइट किसी हो जाएगी 2.121 इंटी पावर 8 मिंटर पर सेकंड आपकी स्पीड हो जाएगी यहां तक हो इदिकत नहीं है पड़ा और इसको राइट कर लिजिए चलते हैं नेक्स प्रोगम की और इसके बाद चलिए नेक्स प्रोगम लेटे हैं पर पड़ा दो इसको प्रोगम नॉबर टू प्रोगम नॉबर टू क्या हो देए आपको कि आपके पास एक प्रिस्म है और प्रिस्म किया जो यह फेस है सेकंड फेस इसको पर ने शिल्वड कर दिया पॉलिस कर दिया तो क्या किस तरह बिएव करना शुरू करेगा अपने पास क्या रही एक रही आई रहे टकला के अंदर जाएगी कोई दिकत नहीं है इसका जो आपका reflection angle दिया रहा है आपको 30 degree कोई दिकत नहीं है आपको 30 degree दिया गया है और आपसे यह पूछा है कि ऐसा आई बताइए वो आई बताइए वो आई फाइंड आउट किजिए वो incident angle फाइंड आउट किजिए जिससे यह ray इस रफिस से टकलाकर दुबारा इसी पात को क्या करें रीट्रेस करें इसी पात को रीट्रेस करें उसके लिए क्या करना आपको incident आउट करना है अब जानते हो यह आई बन और यह आपका आद बन ठीक है यह आई आद माँदो इसको यह एंगल उपता है यदि कोई रह यहां टक्राएगी दुबार इसी पात पे जाहिए उसके लिए क्या होना चाहिए की जो रह है इंसीडेंट हेलों चीए मतलब इंसीडेंट एंगल क्या होगा जीनों इस पातategी इस सदेंगल ऑगा जीरो मतलब यहां पर आइडेस की वेल्यू क्या होना चाहिए जीरो तो रिफ्रेक्टिंग इंडेक्स आइडेस पर क्या होना चाहिए जीरो कोई दिक्रोड़े बाद नहीं है पास मज़िए भी क्यों दुबाद सुन लीजिए कि एक प्रेजम है उसका एक सफिस अपने क्या कर दिया शिल्वर्ड कर दिया आपको एक रेड डाली और रेड क्या करने चाहिए रहे वापस उसी पाक कर रेड्रेस होनी चाहिए उसके लिए आपको इंसिटेट एंगल फाइंड आउट करना है जब क्या फो और आपको इसका म्यू दिया गया है 1.414, कोई लिकत नहीं है, is that clear, तो सुरू करें इसके लिए, अब देखो, क्या दिया गया आपको, since, I' is equal to R' साथ, चाहँ आप ऐसे लिख दो, I2, R2 is equal to, क्या दिया गया आपको, 0 दिया गया, किता दिया गया है, 0 दिया गया, clear that, और अ पढ़ जानते हैं, A's replied to adalah A, R1 प्लस R2 यह लिए, और यहां R2 की विल्म और इतनी है, 0 है, तो, R1 प्लस 0 और R1 किता दिया गया अच्छpri면, 30जी दिया गया है, तो A is equal to क्या मिल गया आपको 30 degree मिल गया, ये अंगल किता मिल गया आपको, 30 मिल गया, कोई दीकर नहीं है, एक क्या मिल गया आपको, 30 मिल गया, आप क्या करें आगे, स्पूल करते हैं इसको, चलिए, स्वूल करते हैं इसको, मिल गया अपको, आपको, आइची है, तो देखेंगे, मियू की वेलू 1.414 साइन आई ए एज टेस साइन आज की वेलू क्या लिखेंगे वही साइन थर्टी क्या तो हुँती है साइन थर्टी कोई दीटल रोगा नहीं है तो अपने पास यहां क्या है एक्श्वली से लिखार कऱने साइन आई अपन में साइन थर्टी साहीर चलोगी साइन आई अपन में वेल करती है वन अपन टू तो वेली क्या बनेगी या से अपने पास साइन आई इस इकल टो 1.414 upon me sorry 1 upon 2 यहां था कोई तिकत मैं ही है 1.414 किसके वेलिए तिक चुली root 2 की वेलिए तो होती है upon me 2 क्या बचेगा अपने पास 1 upon root 2 किसके बरावर sin i के बरावर sin i is equal to 1 upon root 2 i is equal to क्या होगा अपने पास 45 दीग 1 upon root 2 किसकी वेलिए होती है sin 45 दीगरी वेलिए होती है तो i is equal to पास क्या आज जाएगा 45 दीगरी आजएगा incident angle कितना आगे अपने पास 45 दीगरी आगया यहां ते कोई दीकर नहीं है is that clear यह था अपना आज का lecture मिलते हैं next lecture में तब तक लिए see you बवाई थाक्या